नमस्कार दोस्तों आल इंडिया आंगनबाडी नियूस चैनल की आज सुबे की सच्ची खबरों में आप सब आंगनबाडी सेविका सायका मेनी और सबी भाई बैनों का स्वागत है वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजे और पूरा वीडियो ध्यान से देख लेना इस वीडियो में बहुत सारी जानकारी हम लेकर के आ चुके हैं तो सबसे पहले आपको बता दे की यहाँ पर एक बड़ा एलान हो चुका है एक मई से 18 वर्ष से अधिक उमर वाले जो लोग ह उनको कोरोना का टीका लगाया जाएगा ये जो खबर आ रही है वो हम आपको बताना चाहेंगे प्रधान मंत्री नरंदर मोदी जी की अध्यचता में सो मुआर को एक उचिसतरी बैठक करवाई गई थी जिसमें ही ये निड़े लिए गए है केंदरी स्वास्त मंत्राले ने टीका करण के लिए तीसरे चरण की जो योजना है उसका ब्योरा भी दे दिया है तो अब 18 साल से उम्र वाले जो उपर के उम्र के लोग हैं उनको एक मई से टीका लगेगा और इसमें खास बात ये भी है कि सरकार ने टीका देने के नियमों में भी एक बदलाव कर दिया है निजी फार्मा कमपनी कुछ सर्तों के साथ में टीको को खुले जो है बाजार में भी बेज पाएंगी ऐसा भी इनका कहना है देखते हैं एक मई से टीका करण को लेकर क्या कारकम सुरू हो पाते हैं या नहीं अब इनके अलावा हम आपको रियल केस के बारे में बता देते ह करोना के केस कल इंडिया में कितने आए तो इंडिया में कल जो है करोना के केस आए हैं 3,15,728 वहीं पर डित हुई है 2,102 ये बराबर डित के आंकडे बढ़ रहे हैं बराबर जो है यहाँ पर केस भी बढ़ रहे हैं तो ऐसे में स्वास्त सुजदा हैं काफी जगे वहाँ और कमियां देखने को मिलती हैं जिसकी वज़े से भी लोगों की जाने जा रही हैं। जैसे गवर्मेंट कहती है जो भी माल लेजेगा चुनाओं है इनमें काम करो चुनाओं है तो वो डालो ये सब चीज़े बाकी आप चाहो तो अपनी सुरच्छा के लिए जो समझ सकते हो आप करिए क्योंकि जान से बढ़कर के कुछ नहीं है और एक बात जिसके साथ कुछ हो जाता है पूछने वाला भी कोई नहीं आता है काफी भाई बेहनों के परेशानी के खबरे भी आप लोगों ने देखी है अब 3,15,728 केस एक दिन में आये हैं अब एक एक दिन में अगर 3,3,00,000 केस डाली थी ये हमारे स्वास्त तंत्र की दुरुभाग पूर्ण तस्वीर है इस ट्रेचर पर कोरोना मारीज और साथ में आक्सीजन सिलेंडर ढोते बेचारे घरवाले परिजन अब देखिए यूपी के सहजहापुर का ये मेडिकल कालेज है जहां कि आपको हम तस्वीर दि बेचारे पड़े रहते जिनके घर में परिजन नहीं है उनकी देख रेक कौन करेगा जो स्टाप होता है इस पतालों का वो भी ज्यादा तर दिखाई नहीं देता क्योंकि उनमें भी डर है वो भी डरते हैं अब आगे आपको बता दे बिहार राज आयंगन बाड़ी करमच जी ने तमाम जो है उस्साह वर्धक चीजे करवाई जैसे दीपक जलाओ जैसे थाली बजाओ इनसे क्या हुआ जो बेचारे स्वास्त करमी थे फ्रंट लाइन वर्कर थे इनको साहस हिम्मत दिया गया उनका जो है सम्मान किया गया उनके अंदर होसला जगाया गया लेकिन इस बार हमारी सरकारे कहां पर व्यस्त हैं पस्चिम मंगाल में चुनाओ में व्यस्त हैं बाकी चार राज और हैं वहां पर भी चुनाओ में व्यस्त हैं तो सरकारे इस बार जो है सत्ता हतियाने की उनकी भूख जादा है कोरोना में देश बिगड़ रहा हालात कैसे हैं इस और ध्यान नहीं है वरना होता तो आप यूपी में भी नजर दोड़ा पाते कोर्ट ने जो कहा सरकार ने उसको नहीं माना अब आगे आप लोगों को दिखाना चाहेंगे गोपाल गंजिला फुलवरिया परुजना अंतरगत साहुचक आंगनबारी केंसंखा एक सो तीन की धांजली अर्पित की गई है तो आइल इंडिया अंगनबारी न्यूस चनल की तरब से भी बहन की आत्मा के लिए ओम सांती सभी भाईबन एक बार जरूर लिगना और साथे निदेशक आईसीरिया निलसाले से मांग करते हैं कि सीगरी उनके आसरते को चार लाख रुपे की मुआवजा रासी का भुगतान करना सुनुचित किया जाए कुमार विंदेश्वर जी महास्तचियो और भी थोड़ा ध्यान देते रहना बिहार में काफ़ी लोगों की और बे डेथ हुई है तो यहाँ पर उनको भी साहता रासी मिले और इनके अलावा भी यूपी में भी ह हमारे जूनियन वाले संग्यान नहीं ले पाते हैं यह बड़े दुक्की बात है यहाँ पर अभी आपने देखा था एक बहन थी वो अपना ड्यूटी से आ रही थी वापस कल आपको दिखाया उनकी भी डेथ हो गई थी लेकिन अब उनके लिए आगे देखते हैं कौन आता है यहां उत्तर प्रदेश में हमारे जूनियन वाले एक दूसरे का मुट आखते रह जाते हैं वो कहते हैं यह जाए वो कहते हैं और जब कोई एक आगे जाकर के कुछ काम करता है तो वावाही लूटने के लिए सब ही जो दौर के चले आते हैं फिर कहते हैं यह काम हमने दिया तो यह चीजे हैं जो यहां पर करता कोई और है और लाब कोई और जो यानि वावाही लूटता कोई और है अरे यहां पर आप वावाही जितनी लूटना चाहें लूट लें सब लोग मिलकर के लूट लें और इससे ज्यादा क्या कह सकते हैं लेकिन उनके परिवार को आर्थिक मदद तो कम से कब पहुचा दीजिएगा काफी केसे से हैं जिन में मदद ही नहीं मिल पाई केवल जो सुर्खियों में बहने बेचारी बनी रही अब देखे पंजाब के गुर्दासपुर से भी खबर आई है बारी सोने के बावजूद भी धरने पर बैठी रही हमारी आंगनबारी वरकर बहने तो अभी आप लोगों ने देखा कल और परसो मौसम बहुत ज़्यादा खराब रहा काफी जगए यूपी वगरा में तो कल खराब रहा है तो आप कल सामको तो यहाँ पर बहने जो मौसम खराब होने के बावजूद बारी सोले के बावजूद भी धरने पर अपना डटी रही साथी पंजाब के गुरदास पुर में आपको बता दे आंगनबारी वेनों ने रोस मार्च भी निकाला था सरकार के खिलाप वेनों ने नारेबाजी भी की थी तो यहाँ पर केबिनन मंतरी हैं अरोडा चोधरी उनके ही जो है घर के सामने ये धरना बगरा बेनों का पक्का मूर्चा चला है लेकिन हमारे जो सरकारे हमारे नेता मंतरी लोग इनको कुछ भी जो है दिखाई सुनाई नहीं देता है लोगों की परिसानिया क्या है इस और उनका जराबी धहन नहीं जाता अब उत्रांचल के नहीं निताल से एक और ये खबर निकले थी कि मीना बहन है विसम परस्तियों में भी कुरोना से नहीं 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 हार मानी है साथी आगनबाडी वरकर्स को इन्होंने बहुत ज़्यादा होसला दिया है तो बहुत-बहुत धन्वाद इनको और भी जो बहने हैं वो भी इसी तरीके से काम कर रही है बाकी आप लोगों को पता है वैक्सीन लगवाने को लेकर के भी बहने हर जगे जगे बहने मदद के लिए कह रही है अपनी भूमिका निभा रही है टीका करण वगरा करवाने के लिए बोल रही है इसमें कोई दोराय नहीं है अब आगे देखें TGT के लिए पांच मई तक आवेदन कर सकते हैं तो उत्तरपदेश से एक बड़ी खबर है TGT के लिए आप अगर आवेदन करना चाह रहे होंगे आपके घर में कोई तो पांच मई तक आवेदन हो सकता है मेरट से ये खबर छपी थी TGT में रजिस्टेशन करने के लिए पांच मई तक आवेदन कर सकते हैं बताया जाता है कि सर्वर डाउन होने की वज़े से बड़ी संख्या में अभरती फारम नहीं भर पाये थे वेवसाइट के काम नहीं करने के कारण अभरती परिसान थे तिथी आगे बढ़ने के लिए छातर सोसल साइट पर चला करके मुक्यमंत्री से मांग कर रहे थे तो अब यहाँ पर आपका उत्तर पदेश मादिमिक सिच्छा सेवा चैन बोर्ड प्रयागराज ने 16 मार 2021 से UP TGT 2021 के लिए आवेदन प्रक्रिया सुरू के थी लेकिन उसमें दिक्कते आई जो हो नहीं पाया अब उसको बढ़ा दिया गया अब इसमें आप 5 मई तक आवेदन TGT के लिए उत्तर पदेश में कर सकते हैं यह आगया ऑनलाइन फारम बोर्ड की विबसाइट पर मिल जाएगा लेका है www.up और sessb.org पर इधना जो आप जाकर के भर सकते हैं और जो भी लगेगा कौन उमीदवार होगा उसका भी पता कर लेना यह मत समझना कि आंगनबारी बेहने आप भी यह फारम डाल पाएंगी फिलाल के लिए हम बात करते हैं आंगनबारी वेकैंसी वाले फारम की अपनी वाली तो इसमें आपको बता दे बेहनों ने पूछा भाईया अमारे यहाँ पर जो है यह फारम अगरा का इन्होंने इंतजार किया है डेट तो 16 थी वो निकल गई अब वहां पर जो फारम अपलाई कहीं पर भी नहीं हो पाए हैं अगर कहीं पर भी हुए हैं तो भाई बहन बताएं कि आपके जनपन में फॉरम अपलाई हुए हैं या नहीं हुए हैं अगर कहीं हुए हैं तो बताना अगर नहीं हुए हैं तब भी बताना और इसी वीडियो के नीचे कमेंट बाक्स में बताना वाटसेप पर नहीं अब ये फिलाल के लिए आपको बताना चाहेंगे एक और जानकारी देते हैं वैकेंसी को लेकर के आने वाले वक्त में सरकार जो है यानि नितसाले से एक सरकारी आदेश आएगा उसी का अंतजार कर ये वीडियो को देखते रहे है किसी दिन भी वो आ सकता है जब ही वो जारी होगा नितसाले से तब हम आपको दिखाएंगे बहुत सी बहने हैं इनका कहना है सुदानसु भाया नमस्कार हम आपके न्यूज डेली जो है कई वगरा कहीं पर भी हो जरूर देखते हैं बड़ा अच्छा लगता है कभी कभी जो हसी भी आ जाती अच्छा बोलते हैं प्ली राम पंचाद का आप अपने मन से कैसे सुन सकती हैं जो हमने बताया भरती चन प्रक्रिया में जो समझाया उन चीजों को ध्यान में रखिए बेवज़े अपने मन से अपने सवाल बेकार के खड़े मत करिए वो किसी काम के नहीं है रही बात फॉरम वगरा भरने की तो उसक रहानी लखनव की तर्च पर बढ़ा है कानपुर में भी करूना का कहर उनी 182 केस जो है कल आये हैं देखने को यहां मिले हैं वहीं पर कानपुर में अगर हम एक्टिव मरीज की आपको संख्या बताएं तो यहां पर केस है 14471 केस कानपुर में हैं लखनव में भी ऐसे ही द अलिक पर उन्होंने केस ठोक दिया अब देखिए अब जब जिलाक के जज हैं जब इनको इलाज नहीं मिल पा रहा है यह केस कर रहे हैं अस्पतालों पर बताओ आप और हम जैसे क्या करेंगे हमारा काम आपको भ्रमिद करना नहीं है हमारा काम आपको अंधेरे में रखना अभी नहीं है हमारा काम आपको सच बताना है हिम्मद भी देना है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि अधेरे में रखकर के आपको हम बर्गलाते रहें कहे दें कि न करोना है न कुछ है डरिये मत गबरा ये मत तो ये बी एक गरत बात है जो है वो तो बताया जाएगा जो चल जाना होगा जायागा कोई हम या आप अकेले तो है नहीं सब लोगों के साथ में है वो हमारे साथ में भी है और बस साउधानी भरत लीजिएगा आप समस्यां आपको हम दिखा रहे हैं समाधान आप ही कर सकते हैं घर पर रहिए सुरच्छित रहिए मास्का उपयोग करिए और जादा इधर उदर मिलना जुनना सब बंद कर दीजेगा खाने पीने का अच्छे तरीके से ख्याल लखिएगा उट पटाएंग चीजों का सेवन बिलकुल भी ना करें चाहे घरे लुजुन उसके आपको वाटसिप पर आते रहते हैं या ऐसे वैसे आप कुछ भी खाने में उल्टा सीधा खाते रहते हैं तो इनका भी ध्यान डखना आगे चलते हैं आपको बता दे अस्पताल की विवस्ता को देख करके जज भड़क गए थे सीमो से अस्पताल का मालिक भी बोला कि अस्पताल सील करवा दो मुझे जेल भेज दो ऐसे करके अंदाजा लगाए आम जनता की क्या दुर्दसा होगी तो हम आपको ढराने रहे सावी सही बता रहें ये रहा फर्स्ट इन्फॉर्मेशन वगरा रिपोर्ट आप देखे अंडर सेक्शन 154 वगरा CRPC वगरा प्रिथम सुचना रिपोर्ट धारा 154 दंट प्रक्रिया सहीत के तहर और यहाँ पर कानपुर सहर का ये मामला आप देखे फर्स्ट नंबर वगरा भी 0164 ये पड़ा हुआ है वर्स 2021 थाना पनकी है पनकी थाने का मैटर ये देखे 21 तारीक को ये 12 बचके 52 मिनट पर आप देख सकते हो ये इनके वहाँ पर ये मैटर मेरे पास आया हुआ है तो फलाल के लिए आप यहाँ पर देख लेजेगा ये रिपोर्ट वगरा भी इन्होंने अस्पताल के उपर केस भी जजने कर दिया अब ऐसे मामले आ रहे हैं सहरसा पुलिस की देखिए अपील है कि कुरोना के साथ भ्रम और डर वगरा ना फैलाए अच्छी बात है बहुत अच्छा उन्होंने कहा संदेश है हम भी कहते रहते हैं कि जो वीडियो आपके लिए भ्रामक आते हैं उनको आगे ना फैलाएं उनमें कहीं जो है बॉड़ी से अंग निकाले पाट निकाले के बारे में बोला दिखाया जाता है उन चीजों को एग्नोर करें हो सकता है ऐसा हो रहा हो लेकिन आपको समझ बूझ रखनी है अपने अंदर रखनी है ज़्यादा इन चीजों को फैलाना नहीं है कमजोर दिलवाले देख करके ढर जाते हैं और हो सकता है कि उसमें से कुछ मूवी के सीन भी हो हॉलिवड की मूवी बगरा उनके सीन भी हो सकते हैं काट करके बेज़ दें वाइस ओवर उस पर कर दें और आपको लगे कि इस सब रियल है अभी का है तो कहीं ने कहीं आप इन चीजों का थोड़ा ध्यान रखिएगा देखिए अच्छे इंसान बनने का प्रयास करें और यदि आपके करीब में कोई संकर्मित हो तो उसका होसला बढ़ाएं अच्छे-च्छे संदेश प्रिसित करें फोन पर उससे बात कर लें फोन पर तो बात की जा सकते है ना फोन से तो कोई संकर्मित फैल नहीं रहा तो फोन से आप बात कर लें उसको अच्छा लगेगा अब आगे देखिए खुसियां आप सब बाटें भय ना बाटे ये आप सब को जो है यहाँ पर बोला जा रहा है अभी आप देख सकते हो राजधानी पतना में कोरोना के इलाज के लिए 18 निजी एस्पतालों को इजाज़त भी दे दी गई है आदेश वगरा सिविल सर्जन पतना डाक्टर राज किसो चोदरीग ने सो मार को ये दे दिया है मंगलवार से कोरोना मरीज्यों का उसमें इलाज भी सुरूर हो जाएगा मोबाइल नंबर भी यहाँ पर लेखा हुआ था इमर्जनसी वगरा के लिए आगे आपको बता दे बिहार सरकार का एक लेटर हम आपको दिखाते हैं इस तारीक को निकला है बिहार में और आगन बाड़ी बहनों पोसाहार से जुड़ा हुआ मैटर है तो देखिए माह जो अपरेल है 2021 के लिए पूरक पोसाहार की जो रासी है जो पैसा है उसको अंतरित करने के संबंद में आया हुआ है तो इसमें लेका है अता निर्देश दिया जाता है कि सनलग नसूची के कालम 3-4 के अनुसार संबंधित वाल विकास परोजना काराले में 24 घंटे के अंदर पैरेंट यानि चैल्ड एकाउंट से माह अपरेल 2021 के पोसाहार संचालन के लिए साथी साथ निर्देश दिया जाता है कि निर्देशाले द्वारा इसे है तो आवांटन प्राप्थ होने एक सी जो उपरोग रासी को अविलंब पैरेंट एकाउंट में अंतरट कर दिया जाए ऐसा करके जो है ये लेटर वारा बेजे गए हैं और किसको भेजे गए हैं निदेशक जी ने संबस जिला प्रोग्राम पदाधिकारी को भेजा है सभी जी लोग के जिला प्रोग्राम पदाधिकारी को दुकानے है इनके संचालन को लेकर के आया है स्रेड़ी एक की जो दुकाने है जिनमें electronics वगरा है और goods हैं पंका, कूलर, एर वगरा, कंडिशनर ऐसे चीज़े हैं और इसमें देखे मोबाइल, कंप्यूटर, लैपटॉप यानि सैलून, पारलर, फरनीचर दुकान, सोना चांदी दुकान ये वाली जो स्रेडी एक की दुकाने हैं ये आपकी लिखा है ये दुकाने सोमवार, बुधवार और सुक्रवार को खुलेंगी सेज दिन या मंगलवार, ब्रस्पतवार, सनिवार एवं रववार को ये दुकाने पूरी तरीके से बंद रहेंगी साथी स्रेडी दो की जो दुकाने हैं जिसे कपड़ा के दुकान, चूता, चपल और ड्राइ क्लिनर्स वगरा संगार के दुकाने ये आपकी मंगलवार, गुरवार एवं सनिवार को खुलेंगी सेज दिन यानि सोमवार, बुधवार, सुकुरवार एवं रववार को ये दुकाने पूरी तरीके से बंद रहेंगी अब आगे देखे स्रड़ी एक, दो को छोड़ करके सेज सब ही दुकाने प्रते दिन सुबह चे बज़े से साम चे बज़े तक खुलेंगी तो सुबह चे से साम चे बज़े तक आपकी बाकी दुकाने खुलेंगी जैसे मंज़क किराना मगरा रासर पानी के दुकाने ये सब दुकाने आप लोगों के लिए हमेशा खुलती रहेगी मां के आगे आप लोगों को इसमें और भी जनकर यां लिखी हैं लेकिन इतना तो आप सब समझदार हैं ही चाहें तो इसका स्ट्रीन सौट लेए और इसको भी आप लोग बिहार से हैं तो पढ़ सकते हैं हम आगे चलते हैं आपको और भी दिखाना है मद्द प्रदेश के मुरैना में भी एक लेटर बीस तारीक को जारी हुआ इसमें देखे लेखा गया है कि जो है नगर निगम छेत्र में प्रतेग घर में सांस लेने में तकलीप, खांसी, जुकाम, बुखार, आदी से पीडित जो व्यक्ति हैं कोविट संक्रमित व्यक्तियों का सर्वे किया जा रहा है इसे तु समस्त सेक्टर परवेच्चक अपनी निगरानी वा मार्दरसन में अपने सेक्टर की अधिनस्त आंगन बाडी कारकरती साहिकाओं से समनवे कर उपत जो है सर्वे आगामी तीन दिवस में कराया जाना सुनचित करें समस्त परवेच्चक परदिन किये गए सर्वे के रिपोर्ट सनलग निर्धारित प्रारूप में अधिनस्त आंगन बाडी कारकरता साहिका से प्राप्त करके डाक्टर आनुमा वगरा महस्वरी जीन के सर्विलांस मेडिकल आफीसर यानि SMO कारयाले मुक्षक साधिकारी मु पर निदान की बात होती है तो हमारी ना सरकारी सुनती है ना हमारे निर्धासले के अधिकारी सुनती है लेकिन हमारे निर्धासले के जो अधिकारी है बालवेकास के वो ऐसे स्वाथभाग के साथ में काम करने के लिए दबाओ ज़रूर बनाते हैं आदेस निकाल देते हैं बाकी नहीं कामों को करने के लिए मुवाइल में 200 रुपिया रिचाज का पैसा तक ये भेजते नहीं है अब आगे देखे बिहार राज्य सरकार पंचैती राज की तरब से ये 20 तारीक को एक लटर आया कुरोना महमारी की रोग ठाम के लिए मास्क के उपयोग को बढ़ाने के सम्मन्द में आया हुआ है तो आप देखे यहां पर लेका है कि हर ग्रामीर परिवार को 6 मास्क उपलब्द कराए जाए मास्क की कीमत 15 रुपया GST अतरिक से अधिक नहीं होनी चाहिए दरबारता की आधार पर मास्क की कीमत नियूनतम रखी जाए ऐसे करके बोल आ गया अब देखते हैं यह फ्री में जनता को मिल पाते हैं या लोग ही बीच में दबा जाते हैं अब देखिए लेखा हुए मास्क है तो अधिकतम 100 रुपया 100 यानि रुपया मात्र प्रती परिवार की दर से 15 विक्त आयो के अनावरद अनुदान मद की रासी उप्यों किया जा सकता है तो सरकार ने पैसे के बारे में भी कहा बिहार सरकार की पंचाहती राज ने कहा कि मास्क की उप्योगता बढ़ाओ हर परिवार को 6-6 मास्क दीजिए लगबक 100 रुपया की लागत से तो यहां इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए 15 रुपया लागत के हिसाब से है तो 6 मास्क दीजिए अक्षटा रख दिया है कि 100 से उपर नहीं होना चाहिए इस हिसाब से आप मास्क ले लीजिएगा और यह भी लेखा है कि जो है वितरन पंजी में हस्ताक्षा रंग उठा लेना भी जरूरी है यह भी लेखा है कि मास्क का वितरन किसी भी प्रकार का एक फोटो युक्त पहचान पत्र दिखाने पर किया जाएगा यानि घर में आपको एक फोटो पहचान पत्र दिखाना पड़ेगा उसके बाद उसकी फोटो भी आप खीच लेना उस व्यक्ति की और उसके जो है सबूत की वगराब की और उसके अलावा दो इन वितरन पंजी पर इंचुजों को आप अपना दर्श कर लेना और ये सब काम स एक परिवार में जो है कितने मास्क दीने के लिए कहा गया है अब जिसके घर में मानेजे तीनी चार लोग है तो तो तीनी मास्क दीए जाएंगे अब मास्क की क्वालिटी देखो अच्छी होगी नहीं क्योंकि आप सोचके पंदा रुपै की लागत में कैसा मास्क मिलेगा बिहार सरकार का एक ये मेरे पास मैटर और आया हुआ है आप इसको भी स्क्रीन सॉट ले सकते हैं और पढ़ सकते हैं आपर क्या-क्या लेखा हुआ है देखो गाओं में किसी भी व्यक्ति को लच्चर होने के स्तिती में तुरंद प्रभारी चिक्सादिकारी को सूचना दो सोसल डिस्टेंसिक बना करके रखो सेनेटाइजर वगरा का उपयोग करो ऐसे चीजे लिखी हैं लेकिन गरीब जनता जिसके पास खाने के लिए नहीं है वो इन चीजों को लिए सेनेटाइजर सेनेटाइजर क्या बेचारी कर पाएगी ये तो काम सरकारों के हैं साफ सफाई सेनेटाइजर वगरा करवाना ग्राम परधानों की जिम्मेदारी है लेकिन ये निभाई नहीं जा रहे जिनको पैसा बेजा जा था जिनको पहले भी द आगया वो पैसे डकार डकार के बैट गए लोगों को सुविधाय उन्हों नहीं नहीं पहुँचाई प्रपरधानी के चुनाव में लोग जो है करोडों रुपे हर एक ग्राम सबा में फूख सकते हैं जनता को दारू वगरा पिलाने के लिए और एही सपरचार प्रसार में प पना पैसा जमा करें और गरीब जो भी इंसान होगां गाओं का उसको मदद शुरूप जो पैसा चाहिए हो तो उसको उसी में दे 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 उधार शुरूप दे दे के लिए सुल्ग जमा करने के लिए आवेदन सम्मिट करने के लिए अंतिम तितिया ये दी हैं एक पांच सीन पांच और पांच पांच ऐसे करके आई है NIC के इपरिच्छा कोटर के सुचारो रूप से इस चीज को ले करके है पिलाल ये इसमें लेखा क्या है उपर हम आपको पढ़के बताना चाहेंगे माधमिक जो असास की माधमिक विद्धाले में पसिचित इसनातक सिच्चे किवं प्रवक्ता के विसेवार अनाराचित जुस्रेणी के लोग हैं हम सब के लिए इसमें नहीं है आगे चलते हैं बिहार सरकार का एक और ये लेटर आया था आप देखें पिछले आदेसों के ज़र दुकानों को साथ बज़े संद्या तक बंद करने के आदेस था लेकिन अब छे बज़े ही साम को जो है सारी चीजे बंद हो जाएंगे जैसे बस, हवाई, रेल यात्राएं या प्रतिबंद भी लागू नहीं यहां पर मतलब प्रतिबंद उनका कहना नहीं लागू रहेगा तो यह तो फिर दिक्कत वाली बाते हैं जहां लागू होना चाहिए वहां लागू नहीं होती है अब इसमें भी आप चाहो तो स्क्रिन सॉट ले सकते थे और ये देखो उम्र के अनुसार में सामान रक्तचाप को लेकर के भी जानकारी आई है यानि उम्र जब बढ़ती है उसके साथ में रक्तचाप धीरे धीरे वरद्धी होती है तो इसमें देखें यहां पर हम आपको एज के हिसाब से बताते हैं जो आपके यूज में आए ज्यादा तरा आप लोग वीडियो देख रहे हैं तो इसमें आपके यहां पर 30 साल से उपर वाले अगर हैं तो यहां देखो 30 साल से उपर वाले लोग हैं इनके लिए जो मिनिमम्म 110 से लेकर 77 तक लेखा हुआ है, नॉर्मल में 122 से 81 है, मैक्जिमिंग से 134 से 85 है, अब देखें आपर 35 से 49 वालों के लिए 111 से 78 है, 123 से 82 है, 135 से 86 है, अब यहां पर 44 से 44, 112 से 89 है, 125 से 83 है, 137 से 87 है, 145 स 45 से 49 वालों के लिए 115 से, अज सी है, 127 से, 127 से